Hello good morning जोहार, आप सभी का न्यूज झारखंड में स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं आज की झारखंड की बड़ी खबरों के साथ। तो पहली बड़ी खबर की बात करें तो राज्य में कोरोना के रिकॉर्ड 435 मरीज मिले और 6 की मौत। झारखंड में मंगलवार को कोरोना संक्रमित मरीजों के मिलने का नया रिकॉर्ड बना है। मंगलवार देर रात तक पूरे झारखंड में 435 मरीज मिले हैं। रांची में भी रिकॉर्ड 106 मरीज मिले हैं। इसके साथ ही राज्य में अब तक संक्रमितों की संख्या छह पहुंच गई है। दूसरी ओर मंगलवार को कुल छह संक्रमितों की मौत हो गई है, जिसके बाद अब तक मरने वाले संक्रमित मरीजों की संख्या सतहत्तर हो गई है। मरने वालों में पूर्व सिंहभूमि और सरायकेला से दो दो हैं, धनबाद और हजारीबाग से एक एक मरीज शामिल है। मंगलवार को रांची में 106 मरीज मिले हैं। इसके अलावा पूर्व सिंहभूमि में उनहत्तर, पाकुड़ में पैंसठ, गोड्डा में पैंतीस, लातेहार में उन्नीस, साहेबगंज में सत्रह, धनबाद से सोलह, पश्चिम सिंहभूमि में से चौदह, सरायकेला से बारह, रामगढ़, हजारीबाग, गिरिडीह और चतरा से दस दस, लोहरदगा में आठ, पलामू, देवघर सात सात, कोडरमा और गुमला में पाँच पाँच, गढ़वा से चार, खूंटी व बोकारो से दो दो, सिमडेगा और दुमका से एक एक मरीज मिले हैं। दूसरी ओर मंगलवार को पूरे सूबे में 107 मरीज स्वस्थ होकर घर लौट चुके हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो हफ्ते में तीन दिन दुकानें बंद रखेंगे व्यापारी। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए राज्य के सबसे बड़े व्यापारिक संगठन ने सेल्फ लॉक का फैसला किया है। Federation of India chamber of commerce and industries ने ऐलान किया है कि अब सप्ताह में तीन दिन प्रदेश भर में सभी दुकानें पूर्ण रूप से बंद रहेंगी। जरूरी वस्तुओं और सेवाओं को छोड़कर सभी व्यावसायिक प्रतिष्ठान शुक्रवार, शनिवार और रविवार को बंद रखेंगे। चैम्बर ने इसे स्मार्ट lockdown का नाम देते हुए सभी व्यापारिक और कारोबारियों तथा ग्राहकों से इसमें से सहयोग करने की अपील की है। ज्यादातर शहरों में व्यापारिक इस पर सहमत है, लेकिन जो है कुछ जगहों पर दो गुटों में बंट गए हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो सूबे में तंबाकू पर प्रतिबंध एक साल और बढ़ा। अब राज्य में तंबाकू उत्पाद बिक्री व खरीद पर अगले एक वर्ष यानी 27 जुलाई 2021 तक पूर्ण प्रतिबंध लगा दिया गया है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग ने आदेश जारी करते हुए कहा है कि किसी भी सार्वजनिक स्थानों में गुटखा, पान मसाला, सिगरेट, बीड़ी, पान, खैनी, जर्दा, इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट या किसी भी नाम से बिकने वाले तंबाकू उत्पाद पर प्रतिबंध रहेगा। विभागीय प्रधान सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी ने आदेश जारी करते हुए बताया है कि यह प्रतिबंध कोविड नाइन्टीन काल में पहले ही जारी किया गया था, इसे एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। जो प्रतिबंध पहले था वही अगले वर्ष तक जारी रहेगा। अगली बड़ी खबर की बात करें तो कोरोना के कारण इस वर्ष अमरनाथ यात्रा नहीं। श्री अमरनाथ जी श्राइन बोर्ड ने मंगलवार को कहा कि इस साल अमरनाथ यात्रा कोरोना महामारी के कारण उपाजी परिस्थितियों को देखते हुए रद्द कर दी गई है। अमरनाथ यात्रा पर चर्चा करने के लिए बुलाई गई अमरनाथ जी श्राइन बोर्ड की बैठक में यह निर्णय लिया गया। इस बैठक की अध्यक्षता उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू ने की है, जो कि अमरनाथ जी श्राइन बोर्ड के चेयरमैन भी है। राजभवन की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि बोर्ड ने भारी दिल से फैसला किया है कि इस साल अमरनाथ यात्रा को जारी रखना ठीक नहीं है। ऐसे में हमें अफसोस के साथ यात्रा को रद्द करने का फैसला करना पड़ा है। बोर्ड ने लाखों श्रद्धालुओं की भावनाओं का सम्मान करते हुए सुबह और शाम की आरती का लाइव प्रशासन करने का, वर्चुअल दर्शन करने का फैसला किया है। अगली खबर की बात करें तो प्रवासी कामगारों की नई श्रम नीति बनेगी। सरकार एक नई श्रम नीति बनाने जा रही है। कामगारों के अधिकारों, सुरक्षा और सुविधाओं को सुनिश्चित करने के उद्देश्य से इस नीति को आम लिहाजा अपनाया जाएगा। सरकार के पास कोरोना कंट्रोल रूम और झारखंड सहायता ऐप की मदद से दस लाख से अधिक प्रवासी कामगारों का डेटा उपलब्ध हो गया है। उनके कौशल के आधार पर मैपिंग भी की गई है। सबसे अधिक निर्माण क्षेत्र के श्रमिक झारखंड से दूसरे राज्य में पलायन करते हैं। इन्हें राज्य में ही काम देने के अलावा दूसरे राज्य में जाने की स्थिति से स्थानगत तरीके से भेजने का प्रावधान सरकार की श्रम नीति में शामिल किया जाएगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बॉर्डर रोड में ऑर्गेनाइजेशन के साथ सीधी नियुक्तियां के माध्यम से भारत चीन सीमा पर गए संताली मजदूरों की तरह ही एमयू की शर्तों और विस्तृत रूप से नई श्रम नीति शामिल करने के लिए कहा गया है। एक छोटी टीम नई श्रम नीति फ्रेमवर्क के साथ जुटी है। विचार विमर्श जारी है। स्टेट माइक्रो वर्कमैन एक्ट उन्नीस सौ उनासी के तहत मजदूरों के अधिकारों की रक्षा के साथ साथ उन्हें जो है प्रावधानिक कल्याण लाभ भी सुनिश्चित कराया जाएगा। पंजीकरण के बाद जाने वाले कामगारों को कार्यस्थल पर उनके बच्चों की शिक्षा को लेकर उनकी खुद की पारिवारिक सुरक्षा, आवास लाभ, स्वास्थ्य और यात्रा भत्ता आदि के अलावा भोजन की सुविधा दिलाने का प्रावधान भी नई श्रम नीति में किया जा रहा है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो पीएम आवास योजना में झारखंड दूसरे नंबर पर। झारखंड ने lockdown के दौरान प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण में अच्छी प्रगति की है। देश में lockdown के दौरान आवास योजना पर बेहतर काम किया गया है। झारखंड ने दूसरे स्थान प्राप्त किए हैं। भारत सरकार के ग्रामीण विकास मंत्रालय के परफॉर्मेंस इंडेक्स रैंकिंग के अनुसार झारखंड को देश के ओवरऑल 94.82 अंक के साथ दूसरा स्थान मिला है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो छूटे किसानों को 15 तक निबंधित करें मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने प्रधानमंत्री किसान योजना पोर्टल में राज्य के 9 लाख किसानों को आवेदन लंबित रखने पर अधिकारियों से जवाब तलब किया है और उन्हें 15 अगस्त तक निबंधित करने की डेडलाइन तय की है। अब तक इस पोर्टल में 23 लाख किसान निबंधित किए गए हैं। सीएम ने कहा कि छूटे हुए किसान निबंधित हो जाते हैं तो राज्य में 32 लाख किसानों के खाते में योजना के तहत आर्थिक लाभ दिया जा सकेगा। उन्होंने जल्द ही निबंधन की प्रक्रिया शुरू करने के निर्देश दिए हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो संपूर्ण lockdown खत्म, आज से खुलेंगी दुकानें। हजारीबाग जिला प्रशासन की ओर से निर्धारित संपूर्ण lockdown मियाद 22 जुलाई को पूरी हो जाएगी। इस संबंध में डीसी डॉक्टर भुवनेश्वर प्रताप सिंह ने बताया कि चैम्बर के लोगों ने सहमति से सात दिनों तक संपूर्ण lockdown किया है। अब आगे राज्य सरकार के नियम के आधार पर आगामी 31 जुलाई तक जारी होगा। इस बीच सरकार के नियम के आधार पर दुकानें खुलेंगी। यदि सरकार की ओर से कोई अलग अलग डेडलाइन आती है तो उनके अनुसार देखा जाएगा। वैसे शहर में अभी पंद्रह कंटेनमेंट जोन है, इन इलाकों में दुकानें खोलना मुश्किल होगा। अगली बड़ी खबर की बात करें तो गढ़वा में सेप्टिक टैंक में उतरे तीन मजदूरों की दम घुटने से मौत। शहर के पिपरा कला में मंगलवार की सुबह निर्माणाधीन सेप्टिक टैंक में दम घुटने से तीन मजदूरों की मौत हो गई, जबकि एक अन्य की हालत गंभीर है। घटना के बाद मुआवजे की मांग को लेकर मृतक के परिजनों और ग्रामीणों ने शव रखकर एक घंटे तक एचएमसी में जाम किया। बताया जाता है कि सेप्टिक टैंक में ढलाई में लगे सेटरिंग को खोलने के लिए चार मजदूर टैंक में उतरे थे। टैंक कुछ दिनों से बंद था। सेटरिंग खोलने के दौरान ही मजदूरों का दम घुटने लगा और वो बेहोश हो गए। पास में काम कर रहे मजदूरों ने यह देखकर शोर मचाया तो इसके बाद वहां के लोगों ने जमा हो गए और एक एक करके सबको बाहर निकाला। इस हादसे में कल्याणपुर गांव के गुमला रामबानी की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि उसके पिता इमादीन अंसारी और उमेंद्र शर्मा नामक मजदूर को गंभीर हालत में अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। अगली बड़ी खबर की बात करें तो दो दिनों के लिए राज्य पुलिस मुख्यालय बंद। राज्य पुलिस मुख्यालयों में विभिन्न शाखाओं और अफसरों में तैनात 22 पुलिसकर्मियों के कोरोना संक्रमित पाए जाने के बाद पुलिस मुख्यालय को दो दिनों के लिए पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। राज्य पुलिस मुख्यालय के कर्मियों के आदेश दिए गए हैं कि वे गुरुवार दफ्तर आए। उधर जो है कोरोना पॉजिटिव पाए गए कर्मियों की कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग का काम भी शुरू हो चुका है।
कोरोना पॉजिटिव कर्मियों के संपर्क में आए अफसरों को भी क्वारंटाइन रहना होगा। तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। तो आज के लिए बस इतना ही। झारखंड के हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल न्यूज़ झारखंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर करें, जिससे जो है आपको झारखंड के हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट खबर के साथ।